अग्याइब कर सकते हैं और कैसे हम उसमें मिनिमम ऐलेमेंट फाइंड आट कर सकते हैं तो आई सबसे पहले देख लेते हैं आपके पास की डेफिनिशन और उसके बात करते हैं कुछ एक्जामपल डेफिनिशन के कहती है maximum की if it is maximal and every element is related to it means आपके पास दो-दो condition है कि कोई भी element को आप maximum कब बोलेंगे जब आपके पास वो element maximal हो means let's suppose मैं बोलता हूँ x अगर यह आपके पास क्या है maximal ठीक है और साथ ही साथ दूसी condition है कि every element is related to it means उस हैस डाग्राम में जो भी हैस डाग्राम को गिवन है सारे के सारे element इस x के साथ अगर रिलेट करते हैं तब यह x का कहलाएगा आपके पास maximum ठीक है तब यह x का कहलाएगा आपके पास maximum वैसे ही minimum क्या है if it is minimal means अगर let's suppose y है इसको अगर मेरेको आपको पास minimum प्रूफ करना है तो पहली चीज वो क्या होना चाहिए आपके पास minimal तो अगर यह आपके पास minimal है minimal है and it is related to every element यह seat वो जो भी porset यापना है वो सारे element के पास readers कर रहा है if it is related to every element सारे के सारे element के साथ are temat कर रहा है तो यह y क्या कहलाएगा आपके पास minimal ठीक है तो X और Y क्या होंगे आपके पास Maximal, sorry Maximum Maximum Y और X आपके पास Maximum और Y आपके पास Minimum ठीक है तो Maximum और Minimum find out करने से पहले आपको यह find out करना पड़ेगा कि आपके पास Maximal कैसे find out होता है और Minimal कैसे find out होता है तो previous lecture में हम यह देख चुके हैं कि आपके पास यह elements कैसे find out होते हैं तो उस वीडियो का link मैंने आपको description में दे दिया है एक पास जाके जरूर देखें कि कि किसी भी hash diagram में maximal element कैसे find out होता है और कैसे minimal element find out होता है तो अब हम देखते हैं कुछ example, example से समझेंगे कि maximum or minimum element कैसे find out होंगे किसी भी hash diagram में तो आइए आप देख लेते हैं कुछ example, let's suppose हमें कुछ hash diagram given है अब इस hash diagram का हमें क्या find out करना है आपको maximum element और आपके पास minimum element तो कोई भी hash diagram हो तो उसका maximum or minimum find out करने के लिए पहले क्या find out करना पड़ेगा अगर maximum है तो पहले हमें find out करना पड़ेगा maximal और minimum के लिए पहले find out करना पड़ेगा हमें minimal element तो previous lecture में हम यह देख चुके हैं कि कैसे find out करते हैं maximal और minimal तो एक दो questions में हम directly process देखेंगे कि कैसे आपके पास find out होता है और बाकि हम जितने भी example से हम directly short cut method अपनाएंगे maximum और minimum के तो आपके पास maximal किसी भी आपके पास है उसका maximal कैसे find out होता है maximal element वह element होता है जो किसी के साथ relate नहीं करता है ऐसा element जो किसी के साथ relate नहीं करता है means अगर कभी आपको है याद करी पड़ीगी हमेशा कि लेट सपोस यह हमारे पास कोई भी हिस डेर है अगर यह X है Y है तो इसका मुझा है जाएंगे हमेशा यूसा एकस के साथ separately करता है यह यह की सैर नहीं करता है तो क्या मैं A को maybe best कर रहा है तो क्या मैं को मैंसा कर सकता हम नहीं क्योंकि AB के साथ रिलेट कर रहा है तो Best का इश्या अपके पास रिलेट कर रहा है तो tragically किसी के साथ रिलेट नहीं तो worship कि अब कर भंद आपके पास maximum घ्या होगया मैक्सिमाख के पास minimal Minimal element means एक ऐसा element जो उसके साथ relate ना कर रहा हो अब बोलता हूं तो C D के साथ relate कर रहा है तो D आपके पास minimal element नहीं है B C के साथ relate कर रहा है तो C आपके पास minimal नहीं है A B के साथ relate कर रहा है तो B आपके पास minimal नहीं है कोई भी element ऐसा नहीं है जो A के साथ relate कर रहा है कोई भी element ऐसा नहीं है जो एके साथ relate कर रहा है तो यह क्या होगा आपके पास आपके पास minimal यह क्या होगा आपके पास minimal ठीक है अब है अब आपते हैं main चीज आपके पास maximum और minimum ठीक है तो आपके पास maximum कहाँ से निकलता है वो element जो आपके पास minimum, sorry, आपके पास क्या होता है, maximum, maximum आपके पास कम निकलता है, जब वो element क्या हो आपके पास, maximal, maximal में एक ही element है, d, अब d आपके पास maximum है या नहीं है, d आपके पास maximal है, वो आपके पास maximum है या नहीं है, तो उसके दो condition होती है, इस element के लिए, कि ये element तो पह चाहिए ठीक है तो C भी DCT कर रहा हैimentos वी डी को ंएक भी को अखे कर रहा है क्योंकि एबी को कर रहा है वी सिकतर अफंञे county Let , nichts कर रहा है मेन सारे element arp रीना हें को कंदिशन सीटिसफाई तो मैक्सिमम्त किया हो गया है आपके पस ठीक है , और आपके पास आता है कि आपके पास minimum to minimum element कैसे founded होता है पहले बात A सब को relate करना चाहिए A सब को A B को भी relate कर रहा है A C को भी relate कर रहा है और A D को भी relate कर रहा है सभी element को relate होना चाहिए तो दोनों condition satisfy तो A क्या हो गया आपके पास minimum element भी तो इस तरह से हम find out करते हैं किसी भी हैस डागरम का maximum और minimum element देखते हैं आपके पास example number 2 example number 2 में क्या है आपके पास अब directly करते हैं अब देखते हैं maximal element देखते हैं C और D element ऐसे हैं जो किसी को relate नहीं कर रहे C और D element ऐसे हैं जो किसी को relate नहीं कर रहे तो maximal में क्या होगा आपके पास C and D minimal में आपके पास एक ही element है जो कोई element जो उसको रिलेट नहीं कर रहा है तो आपके पास minimal में क्या होगी आपके पास ठीक है अभी निकाल लिया maximal and minimal अब है find out maximum के बारे इस diagram का maximum कैसे find out करेंगे तो इस में से ही pair लेंगे सी और डी में से कोई ना कोई maximum होगा ठीक है इन ही दोनों में से कोई ना कोई maximum होगा तो पहले लेते हैं सी अब सी आपके पास maximum है कि नहीं है तो उसके लिए पहले condition सी आपके पास maximal में होना चाहिए maximal में है पहले condition satisfy दूसरी condition सारे के सारे element c के साथ relate होने चाहिए ठीक है सारी कैं सारी तो आप देखते हैं आपके पास बी भी दिलेट कर रहा है सी को बट डी दिलेट नहीं कर रहा है आपके पास c को डी और c में को दिलेट नहीं है तो c आपके पास maximum नहीं हुआ डी की बारी आए तो डी में भी वही है कि ए तो जिलेट कर रहा है आपके पास डी भी भी जिलेट कर रहा है आपके पास डी बट सी नहीं कर रहा है आपके पास डी को जिलेट तो डी भी आपके पास maximum नहीं हुआ दोनों ही condition आपके पास satisfy होनी चाहिए तो नहीं C हो रहा है नहीं D हो आपके पास तो यह जो आपके पास हैस डियागराम है इसमें आपके पास कोई भी आगर आपके पास maximum element नहीं है अब आपके पास minimum के बारी तो minimum में आपके पास ले लिया आपके पास A, A आपके पास minimum में है पहली condition satisfy दूसरी condition A है सभी को delete होना चाहिए तो A, B को भी delete करदा है, A, C को भी delete करदा है और A, D को भी delete करदा है तो minimum क्या होगी आपके पास ए ठीक है तो यह जो आपके पास second वाला है इसमें कोई भी maximum element नहीं है और आपके पास एक ही element है जो कि आपके पास minimum element तो इसका मेंस आपके पास conclusion है आपके पास simple जो हमेशा भी याद रखिएगा तो कोई भी हैस्ट डियागराम का भी easily maximum और minimum element find out कर सकता है पहले चीज़ यह कि अगर आपके पास maximal में maximal लेता हूं के पास maximal या minimal दोनों की बात करते हैं कि अगर उसमें एक ही element है उसमें क्या है एक ही element है या है आपके पास maximal या है आपके पास minimal उनमें एक ही element है तो वही element आपके पास maximum जयाएस हमने प्रिवेस में किया था कि इसमें आपके पास d था आपके पास maximal तो वही बन गया wait minimum के बारी तो a यही था मेरे हैं अगर मेरे पास एक से ज्छादा element हो गए अगर मैरे maximal में मेरे एक से ज्छादा element हो गए तो उस condition में मैं maximum element find out नहीं कर पाऊंगा ठीक है क्योंकि वो आपके पास 2 हैं A और B है 2 हैं आपके पास अब इन दोनों में maximum क्या है मेरे को नहीं पता जब तक उन दोनों के बीच में कोई relation ही नहीं होगा और हम जानते है relation horizontally कभी भी नहीं होता ठीक है तो इन दोनों के बीच में का कोई relation ही नहीं है तो मैं कैसे find out कर लों कि A आपके पास maximum है या B आपके पास maximum है ठीक है तो simple सा यह है आपके पास कि कोई भी hash diagram है उसमें maximal में एक से ज़्यादा element है तो maximum find out नहीं कर सकते मिनिमल में एक से ज़्यादा element है तो उसमें भी आपके पास minimum element find out नहीं कर सकते हैं, जैसे आपके पास example number 3, maximal कितने हैं आपके पास, हम जैसे देख रहे हैं, D and E, ठीक है, आप directly आप कर सकते है, maximal में कौन-कौन से है, D and E, क्योंकि उनके साथ, वो किसी के साथ relate नहीं करें, ठीक A और B है, आपके पास minimal, A और B के आपके पास minimal, तो minimum क्या होगा, कोई भी नि, क्योंकि यहाँ दो element है, तो आपके पास, कोई भी minimum नहीं होगा, आप चाहें, तो normally A और B, पहले A को देखें कि A आपके पास minimum में है कि नहीं है, पहला condition satisfy, बट दूसा condition भी होता है, ठीक है, वो condition satisfy नहीं हो पाएगी, क्योंकि A आपके पास, क्या होना चाहिए minimum के लिए, वो element सब को de-la-yat होना चाहिए, तो A आपके पास C को de-la-yat कर रहा है, ए डी को कर रहा है ए ए को बट ए बी को दिलेट नहीं कर रहा वैसे ही बी ए घुरत नहीं कर रहा तो दोुझ लिए आपके पास कोई भी मिनिमम नहीं होगा यह सिंपल सा आपके पास है किसी पास प्रक्ष arguments आपके पास फोर इसमें आपके पास पास maximal क्या है लेट कर रहा है एक स्जार को कर Cum1 को भी कर रहा है कोई आपके पास maximum में तो maximum कोई भी नहीं पा क्या हो जाएगा आप चाहें तो condition check कर सकते हैं जासे हम करते हैं दुबारे कि यह आप के पास minimum होगा कि नहीं होगा पहली कंडिशन कि यह आपके पास minimal में होना चाहिए तो a minimal वाले सेट में है है हैं पहली कन्दिशन साइदिस्वाए दूसरा वो marks हwno सब को डिलेट होना चाहिए वह सब को डिलेट कर रहा है कर रहा है, यहँ को मे आपके पास मिनिममा इलक सिते हैं है टो उसमें आपके पास maximal क्या है आपके पास e to maximum भी क्या होगा आपके पास ठीक है मैक और आपके पास minimal क्या है aandb minimal किया एऍट नबी तो 2 elements आ गए password minimal वाले सैट में तो minimum आपके पास कोई भी element नहीं होगा ठीक है तो इस तरह से हम find-out कर सकते हैं क्सी भी hash diagram में कैसे maximum find out करें और कैसे आपके पास minimum element find out करें तो हमेशा हमेशा दो चीज हमेशा यार रखेगा पहला कि अगर कुछ आपके पास यह x y है तो x relate करता है y को y x को relate नहीं करता है पहली यह चीज और दूसरी यह चीज कि आपके पास maximal या minimal जो भी set है उनमें अगर एक से ज़्यादा element हो गए जैसे आपके पास minimal में एक से ज़्यादा element हो गए तो कोई भी minimum element नहीं होगा तो means इसका means यह है कि अगर हम find out करें किसी भी hash diagram का maximum या आपके पास minimum तो उसका जो set होगा उसमें या तो एक ही element होगा या तो कोई भी element नहीं होगा दो ही चीज हो सकते हैं या तो एक ही element होगा या तो कोई भी element नहीं होगा